गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet नंबर 34। सब्जेक्ट आपका science है, क्लास आपकी 8th है और ये worksheet है 17 फरवरी की। तो स्टूडेंट फोर्स एंड प्रेशर के बारे में हम पढ़ेंगे। What do we do to make an object move? हम क्या करते हैं अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट को मूव करना है? फॉर एग्जाम्पल हमें पेन को उठाना है, बॉल को उठाना है, किसी कपड़े को ही उठाना है, तो हम क्या करते हैं, हम थोड़ा सा फोर्स लगाते हैं, ठीक है, थोड़ा सा जोर लगाते हैं, तो उस जोर को ही हम क्या कहते हैं, फोर्स कहते हैं। In our daily life we make thing move by pushing them, या तो उनको धक्का देते हैं। जैसे आपको एक टेबल को क्या करना है, सरकाना है तो क्या करोगे, उसको धक्का देके सरका लोगे। आप बो, बॉल पड़ा है, ठीक है, तो आप उसको अपने हाथ में उठाओगे, अपनी ओर खींचोगे, पुशिंग देम। वो स्टॉप मूविंग ऑब्जेक्ट और चेंज डायरेक्शन और shape of object by applying force, ठीक है। तो फोर्स क्या होता है? Force is defined as a push और pull of an object, okay. तो फॉर एग्जांपल आप पेन ही पेन पे लिख रहे हो तो क्या करते हो, कॉपी पे उसको पहले पुश करते हो ना पेन को, ठीक है, जब लिखना बंद करते हो तो अपनी तरफ पेन को उठा लेते हो। तो इसी तरीके से फोर्स क्या, कोई भी काम क्या हो रहा है लाइफ में, फोर्स के द्वारा ही हो रहा है। Force is defined as a push और pull on the object, okay. तो फोर्स करता क्या क्या है, डायरेक्शन चेंज कर देता है। फॉर एग्जांपल एक जो आपका आप टेबल टेनिस खेल रहे हैं या फिर आप टेनिस खेल रहे हैं, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, जैसे ही आपके पास आती है ये, तो आप इससे बल्ले से मारेंगे तो ये क्या हो जाएगी, दूर चली जाएगी, है ना, तो इसकी डायरेक्शन चेंज हो गई। Change the shape of an object. अब देखो ये जो कुम्हार है ये अपना फोर्स लगा के क्या कर रहा है, इस बर्तन की शेप चेंज कर रहा है। अब ये कार्ट जो है इसको ये मूव कर रहा है, कैसे कर रहा है, make a body that is rest, अगर रेस्ट में है तो उसको मूव करा देता है, इंक्रीज कर देता है स्पीड को, डिक्रीज कर देता है स्पीड को फोर्स, ठीक है। What is force? Force क्या होता है, आंसर क्या लिखेंगे, this is the first answer. Force is defined as a answer number 1, force is defined as a push और पुल ऑफ एन ऑब्जेक्ट, धक्का देना या फिर खींचना उसको अपनी तरफ, ठीक है। What can force do और what are its effect when applied on object, force क्या कर सकता है और इसके क्या इफेक्ट है, ठीक है। तो लिखेंगे पहला इफेक्ट क्या है, number 1, change the direction of an moving body, number 2, make a body move that is at rest, number 3, change the shape of an object, और number 4, increase the and decrease the speed of moving object. ये हमारा कौन सा हो गया, आंसर नंबर 2 हो गया। चारों पॉइंट में से आप कोई भी लिख देंगे, चारों लिखने चारों लिखो, कोई दो लिखने तो कोई दो लिख लो, ठीक है। तो ये चारों हमारे किस में आ जाएंगे, आंसर नंबर 2 में, ठीक है, आंसर नंबर 2 में आ जाएंगे। अब चलते हैं आंसर नंबर 3 पे। आंसर नंबर 3 बहुत ही ईजी, आंसर नंबर 3 बहुत ईजी है, लाइक सिचुएशन। इसमें क्या करना है आपको, पुश और पुल में, यानी कि जैसे किसी चीज़ को पुश का मतलब धक्का देना एक तरह से, ठीक है, और पुल का मतलब अपनी तरफ खींचना।
तो खींचने और पुल और पुश में आपको डिफरेंस बताना है। किकिंग ए बॉल तो क्या करते हो, धक्का देते हो, पुश हो जाएगा, पुल यहाँ पे नहीं आएगा, राइट। मूविंग ए लोडेड कार्ट, अगर आप जो मूव कर रहे हो, लोडेड कार्ट को मूव कर रहे हो, कार्ट की बात की जा रही है, तो कार्ट को आप क्या करते हो, कार्ट हमारी आगे होती है, आप ऐसे होते हो, तो कार्ट में आपको क्या करना पड़ता है, इसकी तरफ, मतलब आप यहाँ पे खड़े हो तो क्या करते हो, पुश करते हो ना। जैसे ये वाली कार्ट है, कार्ट की बात की जा रही है, ये देखो ये है, ठीक है, ये अब क्या कर रहा है, इसको धक्का दे रहा है ना, इस तरफ मूव करा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कार्ट की बात की जा रही है, लोडेड कार्ट है वो, तो ये भी पुश हो जाएगा, किकिंग ए बॉल भी पुश हो जाएगा, मूविंग ए लोडेड कार्ट भी पुश हो जाएगा। Iron pin attracted to magnet, तो क्या हो रहा है, पुल हो रहा है, वो अपनी तरफ खींच रहा है, ठीक है। तो इसमें जो ये है, इसमें ये क्या हो जाएगा, ये अपनी तरफ क्या कर रही है, वो खींच रहा है अपनी तरफ, ठीक है ना। ये जो आयरन पिन है, आयरन की पिन है, ठीक है, मैग्नेट की तरफ अपने आप खींच रही है, धक्का नहीं दिया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा इस तरीके से, दोनों में हमारा ये आ जाएगा। अब चलते हैं हम आगे, यहाँ देखेंगे पता लग गया किकिंग ए बॉल क्या हो गया, push, moving a moving a loaded cart भी हमारा क्या हो गया, पुश हो गया। फिर आयरन पिन हमारा क्या हो गया, पुल हो गया। फिर उसके बाद क्लोजिंग अ डोर, अब जब आप डोर क्लोज करते हो तो क्या करते हो, पुश करते हो, डोर को क्लोज करने के लिए पुश करते हो या पुल करते हो। तो आप डोर को क्लोज करने के लिए, मतलब जैसे आप, आप डोर को ओपन करते हो तो धक्का देते हो, तो डोर को पुल करते हो आप, ठीक है। डोर को क्लोज करने के लिए हम पुल करते हैं, खींचते हैं अपनी तरफ, ठीक है ना। ड्रॉइंग वाटर फ्रॉम वेल, अगर आप वेल तो क्या करते हो, पुल करते हो, ठीक है। अब throwing a stone, throwing a stone में क्या कर रहे हो आप, अपनी तरफ से फेंक रहे हो, तो पुश कर रहे हो ना उसको, पुश करके अपनी तरफ से जोर लगा रहे हो, तो ये ऐसे हो जाएगा। दोबारा देखते हैं, किकिंग ए बॉल क्या कर रहे हैं, पुश कर रहे हैं क्योंकि धक्का दे रहे हैं। मूविंग ए लोडेड कार्ड, उसको और फोर्स लगा रहे हैं, पुश कर रहे हैं, उसको अपनी तरफ नहीं खींच रहे, ठीक है। आयरन पिन, इसमें पुल हो रहा है। Closing a door, door close, door जब क्लोज कर रहे हो, लाइक अपने आपने जो डोर का हैंडल होता है तो उसको अपनी तरफ खींचते हो तो, और जब पुश कर धक्का दे के खोलते हो उसको अंदर की तरफ खुल जाता है वो, ठीक है। Drawing a water from well, अपनी तरफ खींचते हो, तो इस तरीके से इनके आंसर्स आप लिख लोगे। ओके बच्चों, तो ये थी हमारी आज की worksheet. आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको कोई डाउट है तो comment करके पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा। Thank you, have a nice day, may God bless you.